में आपको बता दें कि Tata Trust tata group की जितनी होल्डिंग कंपनियां हैं उसमें करीब करीब दो जो बड़ी ट्रस्ट है, जिसमें सर ratan tata और सर दोराब मिस्त्री ट्रस्ट है, उनकी दोनों की होल्डिंग मिला के करीब करीब छियासठ परसेंट की होल्डिंग है। तो अहम है क्योंकि लॉन्ग टर्म पूरी स्ट्रैटेजी इस ग्रुप की तैयारी ट्रस्ट के जरिए होती है, पूरा विजन ट्रस्ट के जरिए वहाँ पर बनता है। और ऐसे में टाटा ट्रस्ट के नए चेयरमैन के तौर पर नोएल टाटा को चुना गया है। ये पहले से ही ट्रस्टी के तौर पे वहाँ पर थे और ग्रुप की कई सारी कंपनियों में मैनेजमेंट के तौर पर बड़े रोल में अपनी भूमिका निभा चुके थे और अब टाटा ट्रस्ट के नए चेयरमैन के तौर पर नोएल टाटा जी को चुना गया है। अब ये अब ratan tata जी के देहांत के बाद अब ये पद खाली था, तो टाटा ट्रस्ट के तौर पर टाटा ट्रस्ट में अब चेयरमैन के तौर पर अब नोएल टाटा जी का नाम आ चुका है, ये अनाउंसमेंट हो चुका है। इस पे लगातार हम इससे पहले भी जानकारी ET Now Swadesh पर आपको दी गई हुई थी कि नोएल टाटा ही सबसे बड़े कंटेंडर है, पहले से भी ट्रस्टी थे, 2019 से ही वो लगातार ट्रस्ट से जुड़े हुए थे और पूरे Tata Group की कई सारी कंपनियां में वो लगातार मैनेजमेंट में बड़ी भूमिका निभा चुके थे। तो ऐसे में पूरी संभावनाएं बन रही थी कि उनके बाद अब नोएल टाटा जी की एंट्री हो सकती है टाटा ट्रस्ट में और डेफिनेटली एक काफ़ी अहम फैसला है और एक, एक बड़ा कदम है। और इस ग्रुप के लिहाज से अगर देखें, हमारे सहयोगी अंकुर मिश्रा भी जुड़ गए हैं जो लगातार इस खबर को बारीकियों से देख भी रहे हैं और इन्होंने ही सबसे पहले खबर भी दी थी। अंकुर, आप ये बता रहे थे कि आज मीटिंग चल रही है टाटा ट्रस्ट की और नोएल टाटा बन सकते हैं, आपकी खबर पर मुहर भी लग गई है, और डिटेल बताइए उनके बारे में।
जी हाँ, सूत्रों के मुताबिक हमें ये पता चला है जो बैठक चल रही थी ट्रस्ट की, वहां पर यूनानिमसली इलेक्ट कर लिया गया है उनको अध्यक्ष।
हम्म
और ये जो प्रक्रिया है वो जब से ratan tata जी का निधन हुआ था उसके बाद से ये औपचारिक प्रक्रिया थी कि एक बोर्ड बैठक होती है, वो सारे मिल के डिसाइड करते हैं कि अगला जो आधिकारिक तौर पर चेयरमैन कौन होगा। तो सूत्र हमें ये कंफर्म कर रहे हैं कि जो नोएल टाटा हैं उनको आधिकारिक रूप से अभी अध्यक्ष यानी कि चेयरमैन नियुक्त कर दिया गया है। अब आ, फाइनल एक जो प्रेस रिलीज आनी है वो अभी भी बाकी है। एक आधिकारिक पुष्टि कंपनी की तरफ से भी की जाएगी, ट्रस्ट की तरफ से भी की जाएगी, लेकिन इसके मायने क्या हैं ये समझ लेते हैं, क्योंकि नोएल टाटा काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व थे कुछ कंपनियों के रूपांतरण की। इनमें से हम बात कर सकते हैं ट्रेंट की, टाटा इंटरनेशनल में उन्होंने काम किया है। तो पहले से ही संभावना ये जताई जा रही थी कि वो की कंटेंडर हैं। ratan tata के जाने के बाद एक अंदाज़ा ये भी लगाया जा रहा था कि क्या आ, मिस्त्री आ, के क्लाइंट से कुछ होगा या फिर आ, ratan tata जो के बाद टाटा वहां पे जुड़ा रहेगा कि नहीं। अब ये लगभग कंफर्म होते नजर आ रहा है सूत्रों के मुताबिक कि नोएल टाटा ही टाटा ट्रस्ट की बागडोर संभालेंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें कि ट्रस्ट की भूमिका क्या रहती है, लिस्टेड कंपनीज में जो हिस्सेदारी है टाटा सन्स की वो टाटा ट्रस्ट के जरिए है और ये करीब छियासठ परसेंट के आसपास है। तो जिस तरीके से ट्रस्ट की रूपरेखा रहेगी, जिस तरीके से ट्रस्ट चलाया जाएगा, उसका जो असर है वो बाकी सारी लिस्टेड कंपनियों पर भी पड़ेगा। और सूत्र हमें अभी ये बता रहे हैं कि नोएल टाटा को इसकी बागडोर सौंप दी गई है।
ओके अंकुर, अब एक सवाल मेरा होगा, ये हालांकि इन्होंने ग्रुप का इनका लंबा अनुभव है, क्या लग रहा है क्या इनके जो अगली जनरेशन को भी तैयारी होगी, क्योंकि ट्रस्ट में उन लोगों की भी एंट्री हो चुकी है, नोएल टाटा के जो तीन बच्चे हैं उनकी भी एंट्री हो चुकी है, तो आने वाले समय में कुछ बड़ी भूमिका में ग्रुप की बड़ी कंपनियों में उनकी भागीदारी भी बढ़ती दिखेगी आगे?
बिल्कुल हो सकता है। और परिवार, परिवार के लोग तो जैसे आपने बोला कुछ साल पहले पहले ही इंडक्ट हो गए थे, लेकिन हमें देखना यह होगा कि किस तरीके से जो ग्रुप है वो काम करता है, क्योंकि यहाँ पर हमने देखा है नोएल टाटा की अगर हम बात करें तो वो काफ़ी परफॉर्मेंस ओरिएंटेड रहे हैं। 600 परसेंट के आसपास आंकड़े हम बाद में चेक कर सकते हैं कि 600 परसेंट के आसपास रिटर्न जो दिया है वो ट्रेंट में दिया है। तो उनका जो काम करने का तरीका है वो थोड़ा अलग है। जाहिर सी बात है जब भी कोई लीडर बागडोर संभालता है तो वो अपने हिसाब से ग्रुप को, अपने हिसाब से कंपनियों को चलाता है। तो हम ये देख सकते हैं कि जो कंपनियां हैं उसमें किस तरीके का बदलाव होगा काम करने के तरीके में, और खासकर शेयर होल्डर्स के लिए ये अच्छी खबर हो सकती है, क्योंकि अगर परफॉर्मेंस ओरिएंटेड होते हैं तो जाहिर सी बात है शेयर होल्डर्स के लिए रिटर्न की जो आशा है वो और भी बढ़ सकती है।
बिल्कुल बिल्कुल। एक चीज और है और शायद इसे लेकर भी निगाहें रहेंगी, क्योंकि tata group केवल कारोबार नहीं, जो उनके समाज सुधार, समाज सेवा वाली वाला जो फ्रंट है और इसके अलावा जो एक पूरा जेस्चर है उसे कैसे आगे ले जाया जाता है, ये भी इस पर भी बहुत निगाहें रहेंगी।
जी बिल्कुल, Tata Group बहुत ही कुछ ऐसे ग्रुप में से एक है जो फिलैंथ्रोपी पे शुरू से फोकस किया है और वहां पर पूरा जो स्ट्रक्चर है वो ऐसा रखा गया है कि जो मुनाफा आता है वो एक तरफ तो मुनाफा रहे और दूसरी तरफ समाज में उस मुनाफे का उपयोग हो। तो ये काफ़ी सारे ऐसे जो कॉर्पोरेट्स हम जब बात करते हैं वो भी बोलते हैं कि अपने आप में ये एक उदाहरण के तौर पे है, और मुझे नहीं लगता कि उसमें कोई बदलाव होगा। वो Tata Group की नींव है, वो उसी तरीके से शायद चलती रहे जिस तरीके से ratan tata चला रहे थे। हो सकता है अब इसको और एक बोलते हैं कि नेक्स्ट स्टेप या नेक्स्ट लेवल पे लेके जा सकते हैं, इसका एक्सपेंशन और अच्छे से कर सकते हैं। आ, आप देख सकते हैं कि जो जिस तरीके से tata Trust आ, इसमें जुड़ा हुआ था, आ, आगे जाके ये फोकस और भी बढ़ सकता है नोएल टाटा के अपॉइंटमेंट के बाद।
ओके, हमारे सहयोगी अभिषेक भी हमारे साथ है। अभिषेक, आप बताइए, आप भी करीब से लगातार देख रहे हैं इस ग्रुप की खबरें, लगातार आप ट्रैक भी कर रहे थे। बताइए, क्या टाटा ट्रस्ट में अब नोएल टाटा आने के बाद किस तरह से चेंजेस आने वाले समय में देखने को मिलेंगे? क्योंकि टाटा ट्रस्ट को जाना जाता है स्ट्रैटेजिक तैयारी के लिए, आगे आप किस तरह से सोचते हैं, लॉन्ग टर्म विजन के लिए जाना जाता है कि टाटा ग्रुप का अगला विजन वो टाटा ट्रस्ट के जरिए झलकता है। इसका क्या असर होगा ग्रुप की कंपनियों में आने वाले समय में?
विश्व, मुझे लगता है कि देखिए नोएल टाटा एक सही चुनाव भी होगा, क्योंकि पिछले 40 साल से टाटा ग्रुप में एक अलग अलग तरीकों से वो जुड़े हुए हैं और फिलहाल ट्रेंट को जिस तरह से उन्होंने करीब करीब पौने तीन लाख करोड़ रुपए की कंपनी बनाई है पिछले एक दशक में, तो उनकी दिखाता है कि उनके अंदर वो दम है। और अब और भी बाकी कंपनीज में जैसे कि वोल्टास में, टाटा इंटरनेशनल में, इन तमाम कंपनीज के वो बोर्ड में भी शामिल हैं। तो एक सही चुनाव होगा, क्योंकि देखिए टाटा ट्रस्ट के चेयरमैन थे रतन टाटा, टाटा सन्स के चेयरमैन एमेरिटस थे, और जब ये विवाद पूरा खड़ा हुआ था साइरस मिस्त्री के साथ और उसके बाद जब उनका एग्जिट हुआ, उसके बाद हमने देखा कि एन चंद्रशेखरन को चेयरमैन बनाया गया टाटा सन्स का। उसके बाद से ये मतलब ये चर्चाएं थी कि अगर टाटा ग्रुप से अगर कोई सक्सेसर आना है तो वो कौन होगा। नोएल टाटा के अलावा ऐसा कोई नाम दिखता भी नहीं है। अगर आप रतन टाटा के अगर भाई की बात करें, हालांकि कुछ टाटा ग्रुप कंपनीज में उनके भी स्टेक हैं जिमी टाटा की, लेकिन वो एक कह सकते हैं कि कभी लाइमलाइट में नहीं आया और कभी उस तरह के लीडरशिप रोल में नहीं रहे। तो रतन टाटा के बाद निश्चित तौर पर नोएल टाटा, हालांकि मेहिल मेहली मिस्त्री के भी नाम की चर्चाएं चल रही थी, क्योंकि वो टाटा रतन टाटा के काफ़ी करीबी थे और जब ये साइरस मिस्त्री के साथ पूरा विवाद हुआ था टाटा सन्स के चेयरमैन को लेकर, तो उसमें उन्होंने रतन टाटा का साथ दिया था। तो चर्चाएं ये भी हो रही थी कि शायद उनको भी बड़ी पोजीशन दी जा सकती है। अच्छा, एक चर्चा अंकुर आपसे जानना चाहेंगे, एक चर्चा ये भी चल रही थी कि पूर्व डिफेंस सचिव विजय सिंह या फिर वेणु श्रीनिवासन जो टीवीएस ग्रुप के हैं, जो फिलहाल वाइस चेयरमैन की भूमिका में हैं, ये चर्चा भी चली थी कि इसको इनको फिलहाल इनमें से किसी एक को इंटरिम चेयरमैन बना दिया जाए। क्या कोई अपडेट इसके बारे में और मेहली मिस्त्री की भूमिका क्या होगी, कोई जानकारी आपके पास?
जी बिल्कुल, इस पर जो चर्चाएं थी वो आ, कल से ही गर्म थी। जब हम आ, सारे जो पत्रकार थे फील्ड में इसको कवर कर रहे थे तो हमने भी जानने की कोशिश की कि आखिर बैठक कब होगी, आ, क्योंकि एक आ, बिल्कुल इसकी संभावना नजर आ रही थी कि एक इंटरिम चेयरमैन बना दिया जाए और उसके बाद बोर्ड एक बार बैठ के डिसाइड करेगा। लेकिन इसके विपरीत जो है निर्णय हुआ कि तुरंत ही दूसरे दिन ही मीटिंग बुला ली गई ताकि इस तरीके का कोई असमंजस ना रहे। और बैठक में सूत्र हमें यही बता रहे हैं कि नोएल टाटा को चुन लिया गया है।